अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिज़ाइन Attributes में जो कि हम देख रहे हैं ज़ीरो से लेके दो साल तक के बच्चों की किताबों के अंदर कि क्या डिज़ाइन एट्रीब्यूट होने चाहिए, उनमें हम एक इंटरेस्टिंग एलिमेंट पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Visuals. अब आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या है इस स्लाइड के अंदर कि आप देख सकें कि कौन से विजुअल एलिमेंट्स हैं और Visuals जो कि हमारे बच्चों की किताबों में कंपल्सरी पार्ट हैं, उनमें क्या कैरेक्टरिस्टिक मौजूद होने चाहिए जो बच्चों की लिंग्विस्टिक, उनकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट में हेल्प आउट कर सकें और बच्चे उस किताब की तरफ अट्रैक्ट हो सकें। किताब का रेफरेंस, आर्टिकल का रेफरेंस नीचे दिया हुआ है, यहाँ से आप इस आर्टिकल को खुद जाके देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। सो आइए हम शुरू करते हैं सबसे पहले डेवलपमेंटल एस्पेक्ट एंड Visuals के ऊपर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ज़ीरो से लेके बर्थ के बच्चे के लिए है कि वो बच्चा जब किताब खोले तो वो विजुअल को आइडेंटिफाई कर सके, उसे फ़ौरन समझ आ जाए कि इस किताब में इस सफ़े के ऊपर ये तस्वीर है जिसको मैंने सीखना है या इसको मैंने जानना है। उसके लिए ज़रूरी है कि वो तस्वीर ब्राइट कलर में हो, कंट्रास्टिंग कलर में हो, उसकी लाइन सिंपल हो पर डायनामिक हो, ताकि बच्चा जो है उसकी एनर्जी को फील कर सके। और Visuals की कलर्स जो हैं, उनकी लाइन जो है, लेटर्स जो हैं, या उस पेज के ऊपर जो मौजूद स्पेसिंग है, टोन्स हैं, वो पूरे सफ़े पे फैली होनी चाहिए, क्योंकि बच्चा जो है इतना छोटा बच्चा ज़ीरो से दो साल तक का, वो पूरे पेज को देखता है, उसको छूता है, उसको महसूस करता है। So it is very very important. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि बच्चा अट्रैक्ट हो, उसकी अटेंशन हो, ऐसे कलर्स, ऐसी लाइंस हों जिससे बच्चा फ़ौरन बुक के साथ दोस्ती करना चाहे, उसे देखना चाहे, उसे पकड़ना चाहे। और उसके लिए सबसे बेहतरीन तरीक़ेकार ये है कि जो आप विजुअल एंटिटीज़, कोई कैरेक्टर उसके अंदर इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, वो कैरेक्टर फिक्शनल कैरेक्टर हो जिसको बच्चे ने पहले कभी ना देखा हो, ताकि उसकी क्यूरोसिटी जो है और उसका जो मिस्टीरियसनेस है वो बच्चे के अंदर एक इंटरेस्ट पैदा करे। नंबर टू, करेक्टर ऐसे तरीके से और ऐसे सर्कमस्टेंसेस में पेश किया जाए जिससे बच्चे एक्साइटेड हों, जिससे बच्चों में एक क्यूरोसिटी की डेवलपमेंट हो, जिससे बच्चे एंथुजियास्टिक महसूस करें और सर्कमस्टेंसेस इतने इंटरेस्टिंग हो कि वो उनकी इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी को ट्रिगर करें। ये वो तमाम एस्पेक्ट हैं जो किताब को बच्चे के लिए अट्रैक्टिव बनाती हैं और बच्चे की अटेंशन किताब के ऊपर फोकस हो सकती है। Then हमारे पास क्या चीज़ें मौजूद होती हैं, करेक्टर और विजुअल आइटम जो कि क्लियर, ब्राइट और ख़ूबसूरत रंगों में पेंटेड हों, क्योंकि ये बच्चों को अट्रैक्ट करते हैं और उनके अंदर की हैप्पीनेस, उनका जॉय जो है उन रंगों में नज़र आता है।
अगली इंपॉर्टेंट चीज़ कि हम डिसिप्लिन करें बच्चों की सेंस ऑफ साइट को। इसका मकसद ये होता है कि आप किताब में जो दिखाना चाहते हैं बच्चे उसे देखें, देखने के बाद वहाँ फोकस करें और उन चीज़ों को अपनी आम ज़िंदगी में इधर उधर आइडेंटिफाई करें या बाकी किताबों में देखें तो उनको फ़ौरन याद आ जाए कि इस चीज़ का नाम मेरी उस किताब में ये दिया हुआ था। सो, इसके लिए हमें ज़रूरी होता है कि वही तमाम एलिमेंट्स हम ऐड करें, bright colour, contrasting colour, clear lines और पूरे पेज पे उसका स्प्रेड आउट हो ताकि बच्चे उसे क्लियरली समझ सकें और देख सकें कि ये क्या चीज़ आप दिखाना चाह रहे हैं। Then they desire to learn and visual entity. अगर विजुअल एंटिटीज़ यानी कि वो करेक्टर्स जो किताब में हैं वो ऐसे करेक्टर्स हैं जो बच्चे ऑलरेडी जानते हैं, तो उनको इतने इंटरेस्टिंग तरीके से पेश किया जाए कि बच्चे उसे किताब से बाहर निकालना चाहें, पूरी किताब पे हाथ फेरना चाहें। इसीलिए हमारे जो किताब का दोनों सफ़े होते हैं हम उसे एक सफ़ा कंसीडर करते हैं ताकि बच्चे उसे विजुअली बहुत अच्छे तरीके से देखें, बहुत अच्छे तरीके से छू सकें। देन हमारे पास क्या चीज़ें विजुअल में मस्ट होनी चाहिए एक अच्छी किताब के अंदर। पहली चीज़ ये कि वो क्लियर और वार्म कलर्स में हो जो कि हैप्पीनेस और जॉय को ट्रिगर करते हैं। लाइंस स्मूथ हों, कर्व हों और उनमें इंटेंडेड लाइन हो, उनकी क्वालिटी ऐसी हो जिससे जॉय और एक्साइटमेंट जो है बच्चों में ट्रिगर हो सके। आपके विजुअल में अगर स्टीरियोटाइप शेप्स हैं तो वो बड़ी बड़ी साइजेस में होनी चाहिए ताकि बच्चा विजुअली वहीं पे फोकस कर सके। आपकी किताब ऐसी किताब हो ज़ीरो से लेके दो साल के बच्चे के अंदर जिसके अंदर जितने भी Visuals हैं वो सिमेट्रिकल शेप में हों, जो कि एक्चुअली जब बच्चा देख रहा होता है किताब को तो एक ऑर्डर और बैलेंस क्रिएट करते हैं। एसिमेट्रिकल शेप्स में बच्चे कंफ्यूज होते हैं। सो, आपके सामने वही रेफरेंस बुक है जो मैंने आपको शुरू में दिखाई थी, चिका चिका बूम बूम, और हम ये देख सकते हैं कि चिका चिका बूम बूम कैसे अप्रोप्रिएट बुक है ज़ीरो से लेके दो साल तक के बच्चे के लिए। आप इस बुक का लेआउट देखिए, ये दोनों सफ़े हैं और इन दोनों सफ़े पे क्लियर लाइंस हैं, ब्राइट कलर्स हैं और क्लियर शेप्स हैं और कितना बड़ा फॉन्ट साइज़ है। सो, जो आप बच्चे को कम्युनिकेट करना चाहते हैं, बच्चा विजुअल में क्लियरली देख सकता है अल्फ़ाबेट, क्लियरली ट्री को देख सकता है, क्लियरली जो है ट्री के ऊपर मौजूद ऑब्जेक्ट और पत्तों को देख सकता है। तो there is no confusion in the book. ये बहुत ज़रूरी है दो साल तक के बच्चों के लिए, ज़ीरो से लेके दो साल तक के बच्चों के लिए, कि किताब के लेआउट में स्पेस को प्रॉपरली इस्तेमाल किया जाए ताकि बच्चे उसे छू सकें, उसे देख सकें और क्लियरली समझ सकें कि एग्जैक्टली सफ़े पे उन्हें क्या देखना है और क्या समझना है। Thank you so much.